नमस्कार दोस्तों, vaishakh Purnima kab hai 2024 मई में शुभ मुहूर्त कब है, महत्व पूजा व्रत और पूजन विधि जानेंगे। vaishakh Purnima के दिन पूजन से नहीं होता है अकाल मृत्यु का भय। अगर आप पूर्णिमा के दिन पूजन करते हैं या व्रत रखते हैं तो इससे अकाल मृत्यु का भय नहीं होता है। आपको इस व्रत से काफ़ी फलों की प्राप्ति होती है। प्रत्येक माह के शुक्ल पक्ष की पंद्रहवीं तिथि को पूर्णिमा होती है। इस तिथि का काफ़ी धार्मिक महत्व है क्योंकि वैशाख माह को ही काफ़ी पवित्र माना जाता है। वैशाख माह का जो महीना है ये बहुत ही पावन महीना होता है। इसमें भगवान को भजन और भक्ति को अर्पित किया जाता है। इसमें वैशाख मास की पूर्णिमा काफ़ी खास होती है। vaishakh Purnima को सत्य विनायक पूर्णिमा भी कहा जाता है। इसमें महात्मा बुद्ध की जयंती यानी बुद्ध पूर्णिमा के नाम से भी मनाया जाता है। ये बुद्ध पूर्णिमा के तौर पर भी मनाते हैं। इस दिन धार्मिक कार्यों को दान आदि का काफ़ी महत्व माना गया है। अगर आप इस दिन बुद्ध पूर्णिमा के दिन दान करते हैं, ये बहुत ही उत्तम दान माना जाता है और आपके जीवन का सबसे अहम और महत्वपूर्ण दान माना गया है। इस साल vaishakh Purnima का पावन उत्सव गुरुवार 23 मई 2024 को मनाया जाएगा। vaishakh Purnima का महत्व जानेंगे दोस्तों। इससे पहले आप चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और लाइक कर लीजिए ताकि आगे की वीडियो की नोटिफिकेशन आप लोगों तक पहुंच सके। दोस्तों, vaishakh Purnima के दिन सत्य विनायक जी के पूजा के साथ ही धर्मराज की पूजा करने की भी मान्यता है। हिंदू धर्म में माना जाता है कि इससे धर्मराज प्रसन्न होते हैं और पति को अकाल मृत्यु का भय नहीं रहता है। इतना ही नहीं, इस दिन व्रत के प्रभाव से दरिद्रता दूर होती है। अगर आप व्रत पूर्णिमा का व्रत रखते हैं तो आपके घर से दरिद्रता दूर होती है और आपके परिवार में सुख शांति और वैभव बना रहता है। मान्यता है कि भगवान श्री कृष्ण ने भी अपने मित्र सुदामा को उनकी दरिद्रता दूर करने के लिए इस व्रत को करने को कहा था। व्रत के प्रभाव से ही सुदामा की दरिद्रता दूर हो गई थी और वो एक दिन राजा बन गए थे। सब जानते हैं कि उन्होंने अक्षत्र यानी मुट्ठी भर अक्षत्र दिए थे और उनको कहा था कि आप व्रत करना पूर्णिमा वैशाख का। उसी दिन से सुदामा जी की दरिद्रता दूर हो गई थी। वैशाख व्रत पूर्णिमा और पूजन विधि किस प्रकार करेंगे? पूर्णिमा के दिन सुबह स्नान के बाद भगवान विष्णु की पूजा करनी चाहिए। अगर आप पूर्णिमा का व्रत रखते हैं तो इस दिन सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठकर निवृत्त होकर स्नान करके आपको भगवान विष्णु की पूजा करनी चाहिए। पूजन के बाद ब्राह्मण को पानी से भरा घड़ा और पकवान आदि का दान करना चाहिए। अगर आपके पास पकवान नहीं बना सकते तो आप कच्चा सीधा भी दे सकते हैं, लेकिन भरा हुआ घड़े का काफ़ी महत्व है। पकवान दान करना बहुत ही उत्तम, जितनी आपकी सामर्थ्य है उस हिसाब से आप दान कर सकते हैं। माना जाता है कि इस दिन दान करने से गोदान के समान फल मिलता है। इस दिन अगर आप कुछ भी दान करते हैं तो उसके गोदान के समान ही फल आपको प्राप्त होगा। ब्राह्मण को भोजन कराने के बाद ही खुद खुद अन्न ग्रहण करना चाहिए। अगर आप व्रत रखते हैं तो उसके बाद आपको पहले ब्राह्मण को इस दान करके आपको भोजन करा के फिर आपको ग्रहण करना चाहिए। अगर नहीं हो सकता है, अगर ब्राह्मण आपको नहीं मिले तो दोस्तों आप किसी ज़रूरतमंद को भी भोजन करा सकते हैं। मान्यता है कि vaishakh Purnima के दिन शक्कर और तिल दान करने से पाप नष्ट हो जाते हैं। जो शक्कर होती है यानी गुड़ और तिल जो होते हैं, अगर ये दान करते हैं तो काफ़ी पाप आपके नष्ट हो जाते हैं। कहते हैं जैसे गंगा जी में स्नान करने से आपके सारे जो कष्ट होते हैं, जो आपके वो सारे धुल जाते हैं, वैसे ही आपके सारे पाप यहाँ नष्ट हो जाते हैं। पुराणों के मुताबिक बैस वैशाख मास का पूजन उपासना के लिए काफ़ी महत्व माना गया है। जैसे आप इस महीने को, वैशाख का जो महीना है मास का, तो ये पूजा उपासना के लिए बहुत ही उत्तम माना गया है। अगर इस महीने में भगवान की पूजा अर्चना करते हैं, भगवान विष्णु माँ लक्ष्मी, तो आपकी कई गुना फल प्राप्त होता है। और आपको इस दिन पूर्णिमा के दिन दान, स्नान और पूजा करने का काफ़ी महत्व माना गया है। इस दिन आप जैसे कार्तिक का महीना होता है, वैसे ही वैशाख का महीना है, माह का महीना है vaishakh Purnima, तो आप इस दिन अगर पूजा करते हैं भगवान विष्णु की तो आपके घर से लक्ष्मी माँ का वास बना रहता है दोस्तों, और आपके घर से दुख दरिद्रता दूर हो जाती है। दोस्तों आप कुछ आगे की जानकारी किस तरह से आपको अगर इसका पारण आप करेंगे तो अगले दिन आप सुबह ब्रह्म मुहूर्त में उठकर आप इसका पारण भी कर सकते हैं। पारण में आपका चसीदा और सफ़ेद चीज तिल अवश्य दान करें। ऐसा करने से आपके घर से काफ़ी दरिद्रता दूर हो जाएगी और आपके घर में सुख शांति वैभव।